एवरेज का छब्बीसवां क्वेश्चन, चालीस विद्यार्थियों के औसत अंक अड़सठ रहे, यानी चालीस का एवरेज दिया है अड़सठ। यदि दो विद्यार्थियों के अंक चौरासी और छियालीस के स्थान पर गलती से क्रमशः अड़तालीस और चौंसठ दर्ज हो गए हों तो सही औसत क्या है? चौरासी और छियालीस था, चौरासी और छियालीस का मतलब हो गया छः चार दस की एक, आठ चार बारह एक तेरह, एक सौ तीस, और अड़तालीस और चौंसठ का मतलब है आठ चार बारह और छः चार दस यानी एक सौ बारह। एक सौ तीस की जगह एक सौ बारह दर्ज हो गए, यानी अठारह कम दर्ज हुए, तो जो एक्चुअल एवरेज होगा वो अड़सठ से तो ज़्यादा ही होगा, इसलिए चारों ऑप्शन देखिए अड़सठ से ज़्यादा दिए हैं। अब अगर अठारह को हमें एवरेज में बताना होता तो सम डिवाइड बाय नंबर, तो ये कितना हो गया चार दशमलव पाँच बटे दस यानी जीरो दशमलव चार पाँच। तो अड़सठ की जगह अब कितना ज़्यादा होगा, जीरो दशमलव चार पाँच यानी अड़सठ दशमलव चार पाँच हमारा आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन।